आज 11 अगस्त है 110 वर्ष पहले देश की आजहादी के लिए आज के ही दिन खुदिराम बोस ने मात्रु भूमी के लिए अपना सर्वस्वत त्याग कर दिया था मैं उस वीर क्रांतिकारी को नमन करता हूँ देश की तरब से उन्हें सरद्धान्जली देता हूँ साथियों आजहादी के लिए जिन्होंने प्राण दिये अपना सब कुछ समर्पित किया व्यामर हो गए वो प्रेणा की मुर्ति बन गए लेकिन हम लोग हैं जिने आजहादी के लिए मरने का सवभागय नहीं मिला लेकिन हमारा ये भी सवभागय है कि हम आजहाद भारत के लिए जी सकते हैं हम देश की आजहादी को राज के नवर्वान के लिए जी करके जिन्दगी का एक नया लुप्त लुटा सकते हैं आज मैं अपने सामने आपके भीतर आपके चहरे पर जो उत्सा देख रहा हूँ जो आत्मे विश्वाद नजर आ रहा है वो आस्वस्त करने वाला है कि हम सही रास्ते पर आगे बढ़ रहे हैं साथ हो आयाटी बॉम्बे स्वतंद्र भारत के उन समस्थानों में है जिनकी परिकल्पना टेकनोलोजी के माध्यम से राष्ट निर्मान को नई दिशा देने के लिए की गई थी बिते साथ वर्सों से आप निरंतर अपने इस मिशन में जुटे हैं सो छात्रों से शुरुआ सफर आज दस हजार तक पहुँच चुका है इस दोरान आपने खुद को दुनिया के टॉप संस्थानों में स्थापिद भी कर दिया है यह संस्थान अपनी हिरक जेंति मना रहा है डाइमंड जुविली पर उससे अधिक महत्वपों है कि सभी हिरे जो यहां मेरे सामने बैठे हैं जिने आज दिक्षा प्राप्त हो रही है और जो यहां से दिक्षा प्लाकर पुरी दुनिया में भारत का नाम रोशन कर रहे हैं आज इस अवसर पर सबसे पहले मैं डिगरी पाने वाले देश विदेश के विध्यार्थियों को उनके परिवार जनों को रजय पुरवग बहुत बहुत बधाई देता हूँ उनका अभिनन्दन करता हूँ आज यहां डाक्टर रमेश वाधवानी जी को डाक्टर अफ साइंस के उपाधी भी दी गई है डाक्टर वाधवानी को भी मेरी तरब से बहुत बहुत बधाई तयार करने का बिड़ा उठाया है एक संस्तान के बतोर यह आप सभी के लिए भी गर्व का विशय है कि यहां से निकले हुए वाधवानी जी जैसे अनेक छात्र छात्राएं आज देश के विकास में सक्रिय योगदान दे रहे बीते छे दसकों की निरंतर कोशिशों का ही प्रणाम आया है कि आएटी बॉम्बे ने देश के चुनिंदा इंस्टिडूशन सब एमिनस में अपनी जगा बनाई है और अभी आपको बताया गया कि आपको अब एक हजार करोड रुपिय की आर्थिक मदद मिलने वाली है जो आने वाले समय में यहां इंफर सेक्टर के विकास में काम आने वाला है और इसके लिए भी मैं आपको और इस पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूं काम अफू Mississippi यहां इसके लिए बहुत ध्यूपिय को हूं आमरी चार्घाब प्रेश एंपरी रिवार सिद नजिए एक वेस्टरा टोंजा पिल सिर्फ लार इन्या हम परीप अबारे ठीकिल ट्रीप एक्राप्मृते हैं मेची जब आख राफ़ो शतुड़ा मेचा जब एप्सप्रश थांप्टोर्ट्यूश्ट्स अविस्ट एंड प्रॉट्ट्ट्जूश्ट्स पेजिडिए एक्टनुड़घ एक्टनौलोज और लॉज़ विकषट कॉर्ट्ट इन प्रिक बीर जिर्ट शब सब्सक्राइब। ल जो निक रॉडूक ज्टर उन्हेरा नियर वि और गुक आटिक। अर्लियर, इंप इन्हेंट सेक्टर राटी मुझाते हर्ग इंपली औरॉड़क थक्राइब। but mainly in other nations, mainly in USA. Now, India has become the destination for IT development, and today, IIT graduates are at the forefront of some of the best startups in India. These are startups that are also at the forefront of solving so many national problems. To these and to those working in the startup movement, or our planning to start one after college, please do remember that the biggest corporations of today were startups of yesterday. They were the result of idealism combined with hard work and diligence. Keep at it, do not give up, and you will succeed. You are fortunate to have lived in a campus like this, in a city like Mumbai. You have a lake on one side, and the hills too. And occasionally, you share your campus with crocodiles and leopards. It is still August, but I am sure the mood is indigo today. I am sure the last four years were a wonderful long-running experience for you all. There is so much to look back and remember. The college festivals, inter-hostial sports, student-faculty associations. Did I mention some studies as well? You have received what can be called the best that our education system has to offer. Students here represent the diversity of India from different states, speaking different languages from different backgrounds. You merge here in pursuit of knowledge and learning. In other words, IIT Bombay is in the country, which is working for new India for new technology. In the coming two years, the world will be how much and how will this innovation and new technology will be developed. In such a way, the role of your state, the IIT, the role of your state is very important. is that dual-friendly technology. It is, whether it is a 5G broadband technology and artificial intelligence, the blockchain technology, the big data analysis is or other machine learning. ये वो तक्निक है जो आने वाले समय में स्मार्ट मैनिफेक्टरिंग और स्मार्ट सिटी के वीजन के लिए महत्रपूर्ण सिद्ध होने वाली है अब से कुछ दोर बाद जिस नई बिल्लिंग का उधाटन होगा वो भी इस दिशा में एहम साबित होने वाला है Department of Energy, Science and Engineering और Center for Environment, Science and Engineering इस नई बिल्लिंग में काम करने वाले है ये देखते हुए कि Energy और Environment देश और दुनिया के लिए सबसे बड़ी चुनावती है और मुझे विश्वास है कि आने वाले समय में यहां इन दोनों क्षेत्र के रिसर्च के लिए एक बहतर माहोल तयार होगा मुझे बताया गया है कि इस बिल्लिंग में एक सोलार लेब पर स्थापित की जा रही है जिसे छात्रों को सोलार एनर्जी से जूड़ी रिसर्च पे सुविदा होगी सोलार एनर्जी के अलावा बायो फियल भी आने वाले समय में क्लीन एनर्जी का एक बहुत बड़ा सोर्च सिध होने वाला है मैंने कल दिल्ली में वर्ल बायो फियल डे के अवसर पर कहा था कि इस से जूड़ी टेकनलोजी को लेकर इंजिनेरिंग के छोटे से लेकर बड़े समस्तान में पढ़ाई हो रिसर्च हो साथियों आयाटी को देश और दुनिया इंडियन इंस्टिटूट आप टेकनलोजी के रूप में जानती है लेकिन आज हमारे लिए इसकी परिभाशा थोड़ी बदल गई है यह सिर्फ टेकनलोजी की पढ़ाई से जुड़े स्थान भर नहीं रह गए है बलकि आयाटी आज इंडिया इंस्टूमेंट आप ट्रांस्मोर्मेशन बन गए है लेकिन दिने के एची आफ़ाईज कर दो करने दो को वब भर यह पताए क Nous это helemaal सक्वाइब में आप है लेकिन उल एके दो टेकी पिए बना है लेकिन सब्सक्ड़ records लेके ले कोवाईब बने इसकार